हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने YouTube channel equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप MOMENTUM STOCKS को फाइंड कर सकते हैं। अगर आप MOMENTUM STOCKS को सही टाइम पे फाइंड कर लेंगे तो यहाँ पे आपको ज़बरदस्त बेनिफिट मिलता हुआ दिखेगा, क्योंकि उसके बाद अगर ये मोमेंटम दिखाया तो इसका मोमेंटम जल्दी रुकने वाला नहीं है। इसको आप एक अलग तरीके से एग्जांपल से समझ सकते हैं। जैसे आपने बाइक या फिर बाइस्किल जरूर राइड किया होगा और जब ये फुल स्पीड में रहता उस टाइम पे अगर आप बाइस्किल में पैडल मारना बंद भी कर देंगे फिर भी वो कुछ दूर तक चलते ऑटोमेटिकली चलते हुए चला जाता है। वैसे ही बाइक को अगर आप बंद भी कर दोगे, अगर उसमें अच्छा खासा स्पीड है तो कुछ देर तक ऐसे ही चलता हुआ दिख जाएगा। ऐसे ही यहाँ पे भी होता है, अगर आप MOMENTUM STOCKS को सही टाइम पे फाइंड कर लेते हैं, इसमें अगर वायर्स का स्ट्रेंथ कम भी होता है या वॉल्यूम कम भी रहता है फिर भी इसमें इतना मोमेंटम रहता है कि आपको कुछ और आगे जाता हुआ दिख सकता है। ऐसे में ट्रैप होने के चांसेस भी कम रहते हैं और यहाँ पे आपको कम समय में 5 से 10% का रिटर्न आसानी से मिलता हुआ दिख सकता है। तो इसलिए आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप MOMENTUM STOCKS को सही टाइम पे आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसके लिए टाइमिंग भी बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसको लेट आइडेंटिफाई करते हैं तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है, इसको आप सही टाइम पे आइडेंटिफाई करना भी आना चाहिए और वही चीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इसको सही टाइम पे आइडेंटिफाई करने के लिए आपको कुछ पॉइंट के ऊपर फोकस करना रहता है। यहाँ पे देख सकते हैं वो पॉइंट आपको क्लियर दिख रहा होगा। सबसे पहला यहाँ पे आपको हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन फाइंड करना है। ये फॉर्मेशन मिल जाए उसके बाद आपको रेसिस्टेंस या फिर सपोर्ट लेवल के पास बिल्डअप फाइंड करना है। उसके बाद आपको क्या फाइंड करना है कि इसके नज़दीक में कोई रेजिस्टेंस या फिर सपोर्ट नहीं होना चाहिए। हो सकता है ये तीनों पॉइंट में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन हो, मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन करता हूँ, फिर मैं चार्ट पे ले जाके और अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूँगा, फिर वहाँ पे आपको सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले नीचे में क्या फाइंड करना, हायर लो पैटर्न, यहाँ पे देख सकते हैं हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन कंटिन्यू है, ठीक है। उसके बाद दूसरा पॉइंट है कि हमें बिल्डअप फाइंड करना है सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल के पास। बिल्डअप को आप इस तरीके से समझ सकते हैं, एक्यूमुलेशन जोन फाइंड करना, यानी जहां पे बिग प्लेयर्स एक्यूमुलेट करते हैं, खरीदारी करते हैं, वो जोन आपको फाइंड करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका इस तरह का बिल्डअप जोन देखने को मिलेगा। चार्ट पे भी हम इसको आइडेंटिफाई करेंगे। तो पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट बिल्डअप फाइंड करना, तीसरा पॉइंट अगर ये आपका अपसाइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा है तो इसके आसपास कोई रेजिस्टेंस नहीं होना चाहिए। अगर ये आपका इस तरह से जाता है नीचे साइड की तरफ ब्रेकआउट दे रहा है तो नीचे में इसके आसपास कोई सपोर्ट नहीं होना चाहिए। तीसरा कंडीशन ये है। अगर इन तीनों कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो हम सही टाइम पे ज़बरदस्त MOMENTUM STOCKS को फाइंड कर सकते हैं। चलिए चार्ट पे चलते हैं और MOMENTUM STOCKS को फाइंड करते हैं।
तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आते हैं और देख सकते हैं ये आपका बजाज फिनसर्व का 30 मिनट का चार्ट है। अब यहाँ पे बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि हम टाइम फ्रेम क्या सिलेक्ट करें। तो यहाँ पे हम 30 मिनट का टाइम फ्रेम ले रहे हैं और 30 मिनट के टाइम फ्रेम के बेसिस पे आप INTRADAY TRADING भी कर सकते हैं और ये आपको 15 मिनट या 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे बहुत कम मिलता है। अगर मिल जाता है तो आप उसके बेसिस पे भी ट्रेड ले सकते हो, लेकिन वो आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। 30 मिनट के टाइम फ्रेम में ये आपको देखने को मिल जाएगा जनरली, इसलिए यहाँ पे हम 30 मिनट का टाइम फ्रेम लिए और इसके बेसिस पे आप आसानी से INTRADAY TRADING, BTST TRADING और स्विंग ट्रेडिंग भी कर सकते हो। और इसके बाद मैं आपको और एग्जाम्पल बताऊंगा, डेली चार्ट में भी इस तरह का फॉर्मेशन हमें देखने को मिला है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम बजाज फिनसर्व के 30 मिनट के टाइम फ्रेम में देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या था, यहाँ पे हमने लिख भी दिया हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हमें फाइंड करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, यानी पहला पॉइंट इसने क्लियरली सेटिस्फाई कर दिया। दूसरा पॉइंट हमें क्या सेटिस्फाई करना है कि बिल्डअप होना चाहिए सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल के आसपास। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्लियरली हमें बिल्डअप देखने को मिल रहा है रेजिस्टेंस लेवल के पास। दूसरा पॉइंट भी इसने क्लियरली एकदम सेटिस्फाई कर दिया। तीसरा पॉइंट, इसके नज़दीक में कोई सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल नहीं होना चाहिए और यहाँ पे हमें ब्रेकआउट अपसाइड की तरफ देखने को मिला है, यानी यहाँ पे हमें ऊपर में इसके आसपास कोई रेजिस्टेंस लेवल नहीं दिखना चाहिए, जो कि यहाँ पे हमें नहीं दिखा है। अब यहाँ पे आपको एक चीज़ डाउट हो रहा होगा इस पर्टिकुलर पोजीशन पे कि यहाँ पे हम क्या करेंगे। देखिए यहाँ पे एक बनाया और उसके बाद यहाँ पे ये जो पैटर्न कंप्लीट हुआ, इसके बाद हमारा रेजिस्टेंस जोन कंप्लीट हुआ। उससे पहले मैं आपको पैटर्न को भी एक्सप्लेन कर देता हूँ। यहाँ पे मोमेंटम है, देख सकते हैं इसी रेजिस्टेंस लेवल के पास मोमेंटम है, बायर्स में स्ट्रेंथ है, लेकिन जैसे उसके ऊपर निकला है ये आपका पूरा का पूरा कैंडल क्या बना दिया, टेल बेस्ड कैंडल बना दिया, मतलब इसमें बायर्स का स्ट्रेंथ नहीं दिख रहा है। और वापस से क्लोजिंग आपका इसी रेजिस्टेंस जोन में आके दिया, फिर यहाँ पे रेड कैंडल का फॉर्मेशन किया और जैसे यहाँ पे ये पैटर्न कंप्लीट हुआ है ये हमारा क्या बन गया, रेजिस्टेंस जोन हमारा बन गया। उसके बाद वापस से ये रेजिस्टेंस जोन के पास आया, लेकिन इसको ब्रेक नहीं किया, यानी यहाँ पे बिल्डअप फॉर्मेशन किया और उसके बाद ब्रेकआउट दिया। तो यहाँ पे हम एंट्री कब लेंगे, ब्रेकआउट देने के बाद अगला कैंडल जहाँ पे ओपन होगा वो हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। तो यहाँ पे अब हमें एंट्री पॉइंट कहाँ पे लेना, अब देखिए ये हमारा रेजिस्टेंस जोन बन गया और उसके बाद हमें बिल्डअप भी देखने को मिल गया। बिल्डअप के बाद, बिल्डअप से पहले नहीं, बिल्डअप के बाद जैसे ये रेजिस्टेंस जोन ब्रेक करे ये पॉइंट क्या हो जाएगा, ये पॉइंट मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। यानी यहाँ पे जो हमारा एंट्री पॉइंट बनेगा वो 16,700 के आसपास यहाँ पे मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। उसके बाद देखिए मार्केट आपका ऑल द वे 17,400 करीब गया, यानी यहाँ से अच्छा खासा अपसाइड मूव दिखाया, लगभग आपका 700 पॉइंट का अपसाइड मूव दिखाया और परसेंटेज वाइज देखेंगे तो आपको 10 परसेंट ज़्यादा का अपसाइड मोमेंटम देखने को मिला, वो भी कुछ दिनों में ही। तो इस तरह का अपसाइड मोमेंटम आप फाइंड कर सकते हैं अगर आप MOMENTUM STOCKS में सही टाइम पे एंट्री लेते हैं तो। और MOMENTUM STOCKS में सही टाइम पे हम एंट्री कैसे ले सकते हैं, ये जो तीन कंडीशन बताया वो तीन कंडीशन को सेटिस्फाई करवाना है। जहाँ पे भी सेटिस्फाई होगा उसके बाद हमें मोमेंटम देखने को मिलेगा और फिर हम वहाँ पे सही टाइम पे एंट्री ले सकते हैं। यहाँ पे क्लियर कट देख सकते हैं, थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम में हमने सारा कुछ क्लियर तरीके से बता दिया कि आप यहाँ पे कैसे MOMENTUM STOCKS को फाइंड करके सही टाइम पे एंट्री ले सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपको एंट्री बहुत ज़रूरी है। अगर आप यहाँ पे स्टॉक्स को फाइंड नहीं कर पाते हैं और उसके बाद अगला दो तीन कैंडल आपका यहीं पे आ गया, यानी अगला दो तीन कैंडल आपका 17,200 के आसपास आ गया। अगर आप थोड़ा बहुत भी लेट एंट्री लेते हैं, यानी ये थर्टी मिनट का टाइम है, और अगर आप यहाँ पे लगभग 90 मिनट भी लेट हो जाते हैं तो आपको क्या होगा, आप अच्छा खासा पॉइंट मिस कर दें, लगभग आपका पाँच से आठ परसेंट का मोमेंटम यहाँ पे आपने मिस कर दिया। और उसके बाद जब मोमेंटम आपका खत्म हो गया, जब मोमेंटम खत्म होने के कगार पे था तब आपने यहाँ पे एंट्री लिया और उस टाइम पे एंट्री लेना ट्रैप होने के चांसेस रहते हैं। इसलिए MOMENTUM STOCKS में सही टाइम पे एंट्री लेना जरूरी है और उसके लिए आपको ये सारा कंडीशन सेटिस्फाई करवाना होगा। और ये सारा कंडीशन सेटिस्फाई करवाने के लिए स्टॉक्स आपको कौन सा फाइंड करना होगा, आपको स्टॉक्स मैनुअली फाइंड करना पड़ेगा। थोड़ा सा यहाँ पे मेहनत आपको करना पड़ेगा, क्योंकि जनरली जो भी स्टॉक्स आप देखते हैं अपने वॉच लिस्ट में बहुत सारे स्टॉक्स डाले रहते हैं। जब आप स्टॉक्स के चार्ट को देखते हैं तो आपको विदाउट ड्राइंग एक विजुअलाइजेशन करना पड़ेगा और हायर लो का विजुअलाइजेशन आप आसानी से कर सकते हैं। सबसे पहले अगर आप पहला कंडीशन सेटिस्फाई हुआ उसके बाद आप आगे बढ़िए, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हुआ तो फिर आप छोड़ दीजिए। तीनों कंडीशन सेटिस्फाई होना बहुत जरूरी है। उसके बाद यहाँ पे एक और चीज़ है, एंट्री पॉइंट हमने सही आइडेंटिफाई कर लिया। उसके बाद ये कैंडल आपका ब्रेकआउट दिया, उससे पहले देख सकते हैं जो भी छोटा सा बिल्डअप बना है उसका जो भी लोएस्ट पॉइंट होगा उसको हम यहाँ पे एज ए स्टॉप लॉस के रूप में यूज कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं छोटा सा बिल्डअप यहाँ पे बना है और इसका लोएस्ट पॉइंट ये है, ये हमारा एसएल हो जाएगा, यानी यहाँ पे हमारा स्टॉप लॉस भी छोटा सा और टारगेट प्राइस आप एटलीस्ट यहाँ पे पाँच परसेंट से दस परसेंट का रख सकते हैं, यानी पाँच परसेंट से ऊपर जहाँ पे कहीं भी आपको कैंडल में वीकनेस देखने को मिले वहाँ पे आप प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। यानी आप चाहो तो इसी एरिया में प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे भी बिल्डअप देखने को मिल रहा है और ये हो सकता है कि आपका डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी हो जहाँ पे लोग माल डंप भी कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा सतर्क होके और यहाँ पे आपको एग्जिट भी कर लेना। अगर इस तरह का सिचुएशन आपको पाँच परसेंट के ऊपर देखने को मिले तो आपको एग्जिट कर लेना है, ज़्यादा वेट नहीं करना, यहाँ तक के लिए आपको वेट करना थोड़ा सा रिस्की हो सकता है। तो क्लियर है कि हमारा एंट्री पॉइंट, स्टॉप लॉस और टारगेट प्राइस क्या होगा। टारगेट प्राइस एटलीस्ट आपको पाँच परसेंट का रखना ही रखना, यानी इस मोमेंटम स्टॉक से मिनिमम आपको प्रॉफिट पाँच परसेंट का बनेगा और स्टॉप लॉस काफ़ी छोटा सा है, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए अब हम दूसरे स्टॉक्स पे आते हैं। दूसरा एग्जाम्पल है हमारा आरसीएफ का। ये देख सकते हैं, ये जो चार्ट है आपको आरसीएफ का चार्ट है और इसका डेली चार्ट है। अब यहाँ पे क्या कुछ हुआ है, सबसे पहला पहला पॉइंट हायर लो, और यहाँ पे हमें क्लियर नेक्स्ट आई से सिर्फ चार्ट को ही देखने से पता चल गया था कि यहाँ पे हायर लो पैटर्न का फॉर्मेशन हमें देखने को मिल रहा है। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या फाइंड करना, यहाँ पे बिल्डअप होना चाहिए। यहाँ पे देखिए छोटा सा चार पांच कैंडल का ही बिल्डअप बना है, लेकिन बिल्डअप बना है। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हमें क्या देखना है, नो नियर बाय रेजिस्टेंस या सपोर्ट नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे ब्रेकआउट हमें अपसाइड की तरफ ही देखने को मिला और इसके आसपास कोई रेजिस्टेंस लेवल नहीं है, ये हमें क्लियर देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ आप चाहो तो नीचे से वॉल्यूम से भी कंफर्मेशन ले सकते हो। अगर यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिलता है तो जितना एवरेज वॉल्यूम है उसके डबल या फिर ट्रिपल से ज़्यादा वॉल्यूम होना चाहिए। यानी एक और पॉइंट चाहो तो आप यहाँ पे चौथा पॉइंट भी ऐड कर सकते हो, वो भी आपके एक्यूरेसी लेवल को इंक्रीज कर देगा। वॉल्यूम आपका एटलीस्ट जो भी प्रीवियस वॉल्यूम है या जो भी एवरेज वॉल्यूम है उससे तीन गुना ज़्यादा वॉल्यूम होना चाहिए, तभी हम momentum stocks को सही टाइम पे आइडेंटिफाई करेंगे। उसके बाद देखिए जैसे ये ब्रेकआउट करके ऊपर निकला, यानी यहाँ पे हमें बिल्डअप देखने को मिला और बिल्डअप के बाद ब्रेकआउट दिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसी प्राइस के करीब यहाँ पे हम एंट्री लेंगे, यानी ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। एसएल मैंने बोला था कि बिल्डअप से पहले जो भी लोएस्ट पॉइंट होगा, ये लोएस्ट पॉइंट है, ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस पाँच परसेंट करीब होगा, तो यहाँ पे अगर आप काउंट कर ले तो यहाँ से पाँच परसेंट आपको आसानी से सेम कैंडल दे दिया, नहीं तो उसके अगले कैंडल पे भी अगर आप एंट्री लेते हो तो देख सकते हो यहाँ पे आपको अच्छा खासा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा, क्योंकि ये आपका मोमेंटम है और इसका मोमेंटम रुका कहाँ, इस लेवल के आसपास इसका मोमेंटम रुका है, देख सकते हैं इस लेवल के आसपास मोमेंटम रुका है। तो अगर आप सही टाइम पे एंट्री लेते हो तो आप यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट बना सकते हो और देख सकते हो हर एक स्टॉक्स में कितना ज़बरदस्त मोमेंटम देखने को मिलता है। और अगर आप मोमेंटम के बाद एंट्री लोगे तो यहाँ पे क्या हो जाओगे, आप ट्रैप हो जाओगे, फिर लॉसेस के चांसेस आपके इंक्रीज हो जाएंगे। इसलिए momentum stocks को सही टाइम पे आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी है। एक और एग्जांपल लेते हैं टीसीएस का डेली चार्ट में। अब यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट क्या फाइंड करना, हायर लो, वो हमें नेक्स्ट आई से ही दिख रहा है, higher low, higher low pattern का फॉर्मेशन हो रहा है। ऊपर में ये आपका रेजिस्टेंस जोन बनाया, देख सकते हैं पहली बार यहाँ से टच करके नीचे लौटा, दूसरी बार यहाँ से जैसे ही लौटा ये हमारा रेजिस्टेंस जोन बन गया है। उसके बाद अगली बार ये यहाँ पे ब्रेकआउट करके ऊपर निकला, लेकिन उससे पहले हमें क्या चाहिए था, उससे पहले हमें चाहिए था बिल्डअप फाइंड करना, ये हमें अभी तक मिला नहीं है। तो अगर यहाँ पे ये ब्रेकआउट दे भी दिया है तो इसके बेसिस पे हम बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे, क्योंकि ये momentum stocks नहीं बनेगा जब तक कि हमें बिल्डअप देखने को नहीं मिलेगा, जब तक कि एक्युमुलेशन फेज देखने को नहीं मिलेगा, सिंपल शब्दों में बात करें तो। अब यहाँ पे देखिए ये एरिया एक एक्युमुलेशन जोन बना है या फिर छोटा सा आप यहाँ पे भी देखने को मिल सकता है। तो दो दो एक्युमुलेशन जोन बना है, यानी बिल्डअप एरिया यहाँ पे देखने को मिला। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिला, यानी अब ये हमारा momentum stocks बना है और जैसे ही इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है ये हमारा क्या बन जाएगा, ये हमारा एंट्री पॉइंट बन जाएगा। एसएल इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है नियरेस्ट आपका बिल्डअप एरिया ये था, इसका जो भी लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। टारगेट प्राइस क्या होगा, एटलीस्ट पाँच परसेंट यानी तैंतीस सौ पे है, तो यहाँ से पाँच परसेंट के लिए लगभग डेढ़ सौ से दो सौ पॉइंट ऊपर होगा। और यहाँ से देख सकते हैं लगभग ये आपका बहुत ज़्यादा ऊपर, लगभग ये आपका थर्टी नाइन हंड्रेड करीब गया था, यानी आपका ये दस, दस से बीस परसेंट का अपसाइड मोमेंटम दिखा है। तो यहाँ पे अगर हम सही टाइम पे एंट्री ले लेते हैं तो ये हमें अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे सकता है। ज़्यादा टाइम नहीं है, सिर्फ आपको कुछ दिनों में ही प्रॉफिट बना के दे सकता है। अगर आप INTRADAY में ट्रेडिंग करते हैं तो कुछ मिनटों में ही प्रॉफिट बना के ही आपको दे सकता है। लेकिन MOMENTUM STOCKS को फाइंड कैसे करना, तीन क्राइटेरिया उसके बेसिस पे आपको फाइंड करना। और मैंने क्या बोला कि चौथा पॉइंट आप वॉल्यूम भी ऐड कर सकते हो। देख सकते हैं यहाँ पे जो ब्रेकआउट दिया है, यहाँ पे वॉल्यूम जितना एवरेज वॉल्यूम है उसके डबल या फिर ट्रिपल के बराबर यहाँ पे वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है। तो ये सारा पॉइंट के बेसिस पे आप MOMENTUM STOCKS फाइंड कर सकते हो और यही स्टॉक्स आपको INTRADAY में प्रॉफिट बना के दे सकता है, बीटीएसटी में बना के दे सकता है और स्विंग ट्रेडिंग में भी ये आपको प्रॉफिट बना के दे सकता है कम समय में। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको यहाँ पे ये सारा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अगर इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। जय हिंद।